क्या आपको Titanic में रोज याद है? जी हाँ, ये रोज है, अन्यथा केट एलिजाबेथ विंसलेट। वह सिर्फ 17 वर्ष की थी जब उसने Titanic में काम किया था। कैमरून शुरू में उसे कास्ट करने के लिए अनिच्छुक थे, लेकिन उसने कैमरून से विनती की। कैमरून ने कहा कि विंसलेट में वह चीज थी जो आप तलाशते हैं, और उसके चेहरे में, उसकी आंखों में एक गुण था कि वह बस जानता था कि लोग उसके साथ दूरी तय करने के लिए तैयार होंगे। आज मेरे चैनल filmoniaa में हम केट एलिजाबेथ विंसलेट के बारे में संक्षिप्त जानकारी देने जा रहे हैं। केट एलिजाबेथ विंसलेट का जन्म 5 अक्टूबर 1975 को हुआ था और वह एक अंग्रेजी अभिनेत्री हैं। स्वतंत्र फिल्मों, विशेष रूप से पीरियड ड्रामा में अपने काम और जिद्दी किरदारों के लिए जानी जाती है। उन्हें कई पुरस्कार प्राप्त हुए हैं, जिनमें एक अकादमी पुरस्कार, एक ग्रैमी पुरस्कार, 2 प्राइमटाइम एमी पुरस्कार, 5 बाफ्टा पुरस्कार और 5 गोल्डन ग्लोब पुरस्कार शामिल है। विंसलेट ने रेडरूफ्स थिएटर स्कूल का अध्ययन किया। 15 साल की उम्र में उनकी पहली स्क्रीन उपस्थिति 1991 में ब्रिटिश टेलीविजन श्रृंखला डार्क सीजन थी। उन्होंने 1994 में हेवनली क्रिएचर्स में एक किशोर हत्यारे की भूमिका निभाकर अपनी फिल्म की शुरुआत की और 1995 में सेंस एंड सेंसिबिलिटी में मैरियन डैशवुड की भूमिका निभाने के लिए बाफ्टा पुरस्कार जीता। 1997 में जेम्स कैमरून की महाकाव्य रोमांस Titanic में उनकी प्रमुख भूमिका के साथ वैश्विक स्टारडम मिला, जो उस समय की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी। विंसलेट के लिए फिल्मांकन कठिन साबित हुआ। वह लगभग डूब गई, इन्फ्लुएंजा से पीड़ित हो गई, हाइपोथर्मिया से पीड़ित हो गई और उसकी बाहों और घुटनों पर चोटें आईं। काम के बोझ के कारण वह प्रतिदिन केवल 4 घंटे की नींद ले पाती थी और इस अनुभव से वह थकी हुई महसूस करती थी। Titanic उस समय तक सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म बन गई, जिसने दुनिया भर में बॉक्स ऑफिस 2 बिलियन बिलियन डॉलर कमाई की और विंसलेट को एक वैश्विक स्टार के रूप में स्थापित किया। फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म सहित 11 अकादमी पुरस्कार जीते, एक ही फिल्म के लिए सबसे अधिक के बराबर, और 22 वर्षीय विंसलेट को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए नामांकित किया गया। उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए गोल्डन ग्लोब और SAG नामांकन भी प्राप्त हुआ। Titanic में जैक का किरदार निभाने वाले लियोनार्डो डिकैप्रियो के बारे में जानने के लिए filmoniaa से जुड़े रहें। कृपया मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। देखने के लिए धन्यवाद।